This news is sponsored by Heera Banquet Hall, fully air conditioner at Syed Ali Chabutra near Shah Ghaus Hotel. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप सबका इस्तकबाल है A18 Telangana News के ख़ास खबरनामे पर। आज 25 मई ट्यूसडे का दिन है। आइए नाजरीन देखते हैं आज का ख़ास खबरनामा। तेलंगाना रियासत बेसब्री से जिसका इंतज़ार कर रही थी वो फैसला आ गया। तेलंगाना रियासत में दोबारा 10 दिन का लॉकडाउन बढ़ा दिया गया है और 7 घंटे की राहत दी गई है। सुबह 6 बजे से 1 बजे के दरमियान आवाम को राहत दी गई है। आज प्रगति भवन में घंटों के इजलास के बाद कैबिनेट ने फैसला लिया कि तेलंगाना रियासत में 10 दिन के लिए लॉकडाउन बढ़ा दिया जाएगा और राहत का वक्त सुबह 6 से 1 बजे के दरमियान दिया जाएगा। इन राहत के वक्त कुछ कारोबारियों को कारोबार करने की इजाज़त है। किन कारोबारियों को इजाज़त होगी उस ताल्लुक से जल्दी Guidelines जारी किए जाएंगे। तेलंगाना सीएम केसीआर ने कैबिनेट के साथ बातचीत के बाद और तेलंगाना के हालात की रिपोर्ट्स देखने के बाद ये फैसला किया है। अब रोज़ाना 10 दिन के लिए तेलंगाना में 2 बजे के बाद सख्ती के साथ लॉकडाउन अमल में लाया जाएगा सुबह 6 बजे तक। तेलंगाना सीएम केसीआर ने कहा कि 1 बजे तक राहत की इजाज़त इसलिए दी गई ताकि आवाम अपने घर जा सके, तमाम ज़रूरी अशिया की ख़रीदारी करके। जो भी तेलंगाना के स्टूडेंट्स अपनी तालीम मुकम्मल करने अब्रॉड जाएंगे उन्हें वैक्सीनेशन दिया जाएगा। तेलंगाना कैबिनेट ने यह भी फैसला लिया कि लॉकडाउन की राहत के दौरान प्रॉपर्टीज रजिस्ट्रेशन और गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन की इजाज़त होगी, लेकिन लॉकडाउन की राहत के वक्त ही। डायरेक्टर ऑफ पब्लिक हेल्थ ने ऐलान किया कि सैटरडे के दिन करीब 27 शिकायतें दर्ज किए गए प्राइवेट हॉस्पिटल्स के खिलाफ जो ज़्यादा पैसे चार्ज कर रहे हैं और लापरवाही कर रहे हैं और कोविड-19 पेशेंट्स का सही ट्रीटमेंट नहीं किया जा रहा है। अभी तक कुल 88 केसेस दर्ज किए गए 64 प्राइवेट हॉस्पिटल्स के खिलाफ। 79 प्राइवेट हॉस्पिटल के खिलाफ जो शिकायतें दर्ज किए गए थे उन्हें वार्निंग नोटिस भी दी गई है। डायरेक्टर ऑफ पब्लिक हेल्थ ने कहा कि 5 प्राइवेट हॉस्पिटल्स के कोविड-19 ट्रीटमेंट लाइसेंस को कैंसिल कर दिया गया है, यानी रद्द कर दिया गया है, जिसमें से Image hospital Ameerpet, Ankura hospital LB Nagar, Siya life hospital Kondapur, Panchavati hospital Bhoothpur Mahbub Nagar, Sai Siddharth hospital Shahpur Nagar Sangareddy, इन तमाम की कोविड-19 ट्रीटमेंट लाइसेंस कैंसिल कर दिए गए हैं। पिछले फ्राइडे के दिन और 5 हॉस्पिटल्स पर एक्शन लिया गया है और उनके भी कोविड-19 ट्रीटमेंट लाइसेंस कैंसिल कर दिए गए हैं। शहर हैदराबाद में म्यूकोरमाइकोसिस या Black Fungus के केसेस दिन पे दिन बढ़ते जा रहे हैं और रोजाना Black Fungus से कई पेशेंट्स रिकवर भी हो रहे हैं। गवर्नमेंट ईएनटी हॉस्पिटल में से अभी 45 Black Fungus से रिकवर पेशेंट्स को डिस्चार्ज किया गया। Black Fungus से रिकवर पेशेंट्स पर 5 दिन के लिए नजर रखी गई थी। उनकी सेहत में सुधार आने के बाद उन्हें डिस्चार्ज कर दिया गया। इंडिया की आधी जनता कोविड-19 के लिए सेंट्रल सरकार के फैसलों से खुश नहीं दिखाई दे रही है।
जनता का मानना है सरकार कोविड 19 के हालात संभालने नाकाम रही है। I A N S C voters ने एक सर्वे किए, जब से कोरोना की दूसरी लहर शुरू हुई है मार्च 2021 से, तब से 46 फीसद लोगों का मानना है कि सेंट्रल सरकार कोरोना के हालातों को ठीक से नहीं संभाल पा रही है और कोरोना के मुश्किल वक्त को मजाक में ले रही है। छियालीस फीसद में से उनतीस फीसद लोग बिल्कुल खिलाफ है सेंट्रल सरकार के इस कोरोना वायरस के हालातों को नहीं संभाल पाने। I A N S C voters Covid tracker survey ने बताया कि पिछले सात दिनों में छह हज़ार आठ सौ बहत्तर लोगों से सर्वे किया गया, जिसमें 48 फीसद लोग सेंट्रल सरकार के खिलाफ है। तेलंगाना कैबिनेट से ex TRS health minister Etela Rajender को निकाल देने के बाद एटला राजेंद्र ने एमएलए ई रविंदर रेड्डी से मुलाकात किए और न्यू दिल्ली के लिए रवाना हुए और मंडे के दिन बीजेपी के टॉप लीडर से मुलाकात किए। एटला राजेंद्र के इस सफर से ऐसा लग रहा है कि एटला राजेंद्र बीजेपी ज्वाइन करने के खबरें बिल्कुल सही हैं। Union health and family welfare ministry के मुताबिक इंडिया भर में पिछले 24 घंटों में दो लाख के नीचे कोरोना पॉजिटिव केसेस सामने आए। पिछले 24 घंटों में एक लाख पैंसठ हजार पाँच सौ तिरपन कोरोना पॉजिटिव केसेस दर्ज किए गए और पिछले 24 घंटों में तीन हजार चार सौ साठ लोगों की मौत हुई है। इस कोरोना महामारी के चलते ये ज़रूरी है आवाम को आगाह करे कोरोना वायरस के ताल्लुक से, ताकि कोरोना थम सके। सैटरडे के दिन स्वामी वडला नामी शख्स ने खैरताबाद जंक्शन पर कोरोना वायरस अवेयरनेस प्रोग्राम करते हुए एक पैगाम दिया कि कोरोना के चलते मास्क, सोशल डिस्टेंसिंग ज़रूरी है। कोरोना की मुश्किल को समझना ज़रूरी है कि कोरोना कितना खौफनाक हो सकता है। स्वाति ने कोरोना वायरस को अलग अलग रंगों में बताया है। कोरोना वाइब्रेंस बताने और पैगाम दिया कि कोरोना वायरस बहुत ख़तरनाक है और घर में महफूज रहना अहम है। इल्ज़ाम पुलिस वालों पर। तफसीलात के मुताबिक तालाब चंचलम भवानी नगर का है ये वाकया, जहां 20 साल के बच्चे का मोटरसाइकिल पर सड़क हादसा हुआ। गाड़ी पर सवार दो बच्चे थे। लॉकडाउन के दौरान ये लोग बाहर घूम रहे थे। भवानी नगर पुलिस सड़क हादसे के बाद जब पहुंचे पूछताछ के लिए उनके पास पहुंचे तो पुलिस वाले ने गुस्से के आलम में बाइक चलाने वाले बच्चे को सर पर लाठी से मारा, जिसकी वजह से उस बच्चे के आंख को शदीद जख्मे आए। भवानी नगर पुलिस स्टेशन के कांस्टेबल के एन शिवा कुमार ने नौजवान मोहम्मद असलम को सर पर जोर से मार दिया लॉकडाउन की खिलाफ वर्जी करने के जुर्म में, जिसकी वजह से मोहम्मद असलम की आंख पर शदीद जख्मे आए और खून निकलना शुरू हो गया। इस हादसे के बाद नौजवान बच्चों ने पुलिस के जुल्म के खिलाफ एहतजाज भी किए भवानी नगर पुलिस स्टेशन के बाहर और इंसाफ की मांग किए, जिसके बाद भवानी नगर पुलिस स्टेशन के कांस्टेबल के एन शिवा कुमार को इस पर तफसीली रिपोर्ट पेश करने की मांग की गई ऑफिशियल्स ने।
Success Junior College after successfully spreading education since 12 years. Renowned educationalist Mr. Partha Sarthi, Director Success Junior College brings you Success Junior College for Girls affiliated to Board of Intermediate, Success Degree College for Women affiliated to Osmania University. Latest educational infrastructure, fully furnished and sanitized AC classrooms, spacious computer lab and science lab where you can engage your passion with respect and encouragement. Management are themselves faculty along with other senior faculty members. Courses offered for degree students BSc NZC Nutrition, BSc BZC, BBA, BCom Computers, BCom General. Courses offered for intermediate students MPC, JEE and MCET, NEET and MCET.
IPC.
MEC CA CMA, CEC CA CMA, CEC Computer and Regular, 100% scholarship assistance, transport facility available. Hurry up, admissions are open. Success Junior College for Girls, Success Degree College for Women, IS Southern, X Roads, Santosh Nagar, Hyderabad.